हाँ तो बैर अगपतनों आज के इस्टूडियो में आप सभी का स्वागत है और आज के इस्टूडियो में बात करने वाले MPPSC Prelims 2023 की स्ट्रेटेजी के बारे में तो यू कहलो कि ये स्ट्रेटेजी का वीडियो या यू कहलो कि इस्टूडियो में कड़वे सच बताने वाला आँ कुल मिला के एसे लच्छन जो तुमारे अंदर नहीं होने चाहिए यदि ये वाला प्री निकालना है तो अगर वो लच्छन हो भाईया तो ये प्री निकलेगा इस बात को अपने मन को बहुत अच्छे से समझा दो कि प्री निकलेगा ठीक है इस परस्टे वो क्या है अब यहाँ पर कोचिंग का मतलब क्या है मैं बता दूंको या तो कोचिंग कह लो या यू इसको कोर्स कह लो या किसी कोचिंग का सब्सक्रिप्सन कर लो कुल मिलाकर वीडियो कोर्स कहलो या कोचिंग में जाकर टाइम वेस्ट कर तो वह कहलो ठीक है टेक कोचिंग तुमारे लिए जरूरी एक्जाम निकालने के लिए जरूरी जाहिसा बात है अगर नहीं पड़ा हो पहले से तो ते एक चीज़ तो यह होगे भईया ठीक है हां मान लास्ट में तुम जाके तुमको खुद को लगेगा कि हाँ यार बात जो बोली वास्तों में थोड़ा तरक के आधर पर बोली हवा बाजी नहीं करीगे यह वगे बुक जिसके बाद में अपने बात कर लेते हैं यह आगए अपने ही हाँ पर objective book ठीक है तीसरी चीज यही चाहि जाए अगर यह चाहीं चीज तुमारी complete है तो तुम परे निकाल सकते हो लेकिन अगर यह चाहर अभी कर रहे हो आप अभी चाहर आप है तो यह मानके चलो कि आने वाली प्रित तक तुमारा syllabus नहीं हो चाहरो कर रहे हो तो नहीं बताता हो कि ऊत्ते आधार पर कैसे कि सखतो तुम्हारे पास 10 unit है, ठीक है? घंटे कितने तुम्हारे पास? हाल तो कि हववाजी वाली बाते हैं 10 घंटे आदमी कप पढ़ता है जब एक्जाम के 2, 4, 5, 10 दिन 20 दिन पहले पढ़ लेता है एक महीने पहले पढ़ लेगा अभी से 10 घंटे पढ़ लेए पोसीबल नहीं है तो अपने मान के चलते हैं कि मोटा मोटा भीया 8-9 घंटे विक्त ठीक है अब 8-9 घंटे अगर विक्ति पढ़ रहा है तो तुम अभी क्या-क्या चीज़े कर रहो कोचिंग भी कर रहो यह पहला वाला उप्शन तो कोचिंग को लगभग अब थोड़ा सा बुरा लगए तो भहिया कोचिंग का नाम बता दो हाँ मेरा चैनल बंद कर वादन ह तुमारी कोचिंग का नाम बता दो पाईकीप कोचिंग जो तुम जिस से पढ़ रहो उसका तो यह कोचिंग के जिन से भी वीडियो अगरा देख रहो ना उसमें मिनीमम कोई सी कोचिंग ऐसी नहीं जो चार से पांच घंटे की क्लास नहीं लेती हो तो यह मान के चलो कि अब तुमारे पास यह 5 तो हो गए क्या खतम कि यह चीजे आप देख लो वीडियो से काम तो होगा नहीं पढ़ना तो पड़े ही तो आपके पास चार घंटे बचते पांच तो गए चार मुश्किल से बच पाते इन चार घंटे में तुम यह भूब भी पढ़ लोगे यह लगा लोगे यह टेस्ट भी लगा लोगे और इनी चार घंटों में यह पांच घंटे के जो सर्ने लेक्चर लिए हैं उनकी पीपीटी ने पीपीटी ने जो भी रापर्टो लाओ करते हैं वह भी पढ़ लोगे मतलब उसका भी रिविजन कर लोगे तो कुल मिलाखे काईद में चार चीजा लेकिन में चार चीज़ों में से तुमको एक या दो चीज इसकीप करनी ही पड़ेगी अगर तुमने उसको अब भया इसमें से skip कर दो, तुम इसमें से skip क्या कर सकते हैं, तुम यह बता दो, तुम आगर test skip कर दोगे, तुम्हारा selection possible है क्या, impossible है, तुम objective book को skip कर दो, हो सकता है कि selection नहीं हो सकता, क्यों objective book पढ़नी ही पड़ेगी, या तो फिर आप objective book नहीं पढ़ो, तो test इतने लगा लो कि आपके और अवर ग्यानी कोई नहीं रहे, जो कि possible नहीं है, तो objective book और test दोनों compulsory है, मतलब, मान के चलो, पढ़ना है, book, book भी आपको पढ़नी ही पढ़ेगी, ठीक है, अब कुल मिला कि यह दो चीज आती है, दो syllabus भी हो जाएगा, तो महीं चीज़े भी हो जाएगी, यह चीज़े beginner लोगों के लिए पहली बात तुम्हें बता दू, जो हुस्यार है, जिसमें पहले, तीन साल पहले, परीगा syllabus प्रीगा syllabus कंपेट कर लिए, वो यहां नेता मत बनना, और जादे नेता बनने का सोखे तो call अब इन दोनों में से एक चीज़ तुम करोगे ना, जब जाके तुम्हारा syllabus पूरी चीज़े सही साथ होगी, क्योंकि देखो, book को भी तुमको 4-5 घंटे देने हैं, और coaching को भी 4-5 घंटे देने हैं, अगर 4-5 घंटे दोनों को दे दोगो, तो 10 घंटे यह बराबर होगे, फिर कब objective लगा लोगे, कब टेस्ट लगा लोगे, यह वास्त तुम रिकता है, सिवकार करने वाले ही सिवकार कर पाएगा, हाव वाजी वाले कुछ नहीं, इस बार फोड़ दें, परित हां फोड़ ने, अरे काई से पहस्तर से फोड़ दो, काई से फोड़ दो पढ़ना प बताएगा, तो समझ में तो आने चीए, डायक्त बुक पढ़ोगे, दाई जी को सुननी पढ़ेगी, क्या चल रहा है, ठीक है, तो अगर जो beginner लोग है, उनको मैं सजेस्ट करूँ है, कि आप बुक वाला portion जो है, वो skip कर दो, कोचिंग से अगर पढ़ रो तो पढ़ो, और जैसे आज सर ने मान लो, for example, कि आज MP की नदिया पढ़ाई, तो MP की नदिया सर से पढ़ी, कहीं का कुछ रिविजन नहीं करना, MP की नदियों की बाकाइदा, objective उठाई, और नदियों का topic निकाला, और नदियों के पूरे objective लगा दिये, बस, ये काम हो जाएगा अपना, मतलब कि हमको समझ में आता है, हमको टीचर के जरवत नहीं, हम भुप से पढ़ सकते, तो मैं उनको सज्जिस करता हूँ, भया कि आप ये coaching या course का जो रापर्टोय चलता है, इसको skip कर दो, ज्यादा सही है, अगर तुम ये skip कर दो, कि सीधे तुम आए 4-5 घंटे बच रहे, पढ़ना भी है, तो कुछ AC unit जो तुमको वाके में टाफ लगती, जैसे मानले 7th unit, 9th unit, तो उनके पढ़ सकतो, बांकी उनके skip कर दो, आपके सीधे 4-5 घंटे बचेंगे, 4-5 घंटे अगर तुम objective और टेस्ट में लगा दोगे, तो में दावे के साथ बोलना है कि फोड़ द देखो, बुक भी देखो, objective भी देखो, टेस्ट भी देखो, सब देखो, पर पढ़ना 8-9 घंटे, इससे ज्यादा मत पढ़ना, 8-9 घंटे पढ़ो और यह साही चीज करो, फिर qualify करके बता दो, तो मैं मान जाओंगा, ठीक है, लेकिन जिसको भरोसा है, जिसको लगता है कि यह जो कुछ चीज़े बता रहे, तो अथेंटी की बताएंगे, हवाबाजी नहीं कर रहे, इसलिए, मैं को मज़े नहीं आ रहे, किसी के भविस्ट के साथ खिलिवार करने में, और मैं को ऐसा भी नहीं कि कोचिंग वाले कोर्स खर्दों को मेरा लाखों का नुक्सान, मैं क तुम्हारे पास basic understanding इतनी है, कि तुम खुद book पढ़ सकते हो, तो book पढ़ो, और अग नहीं है, तो book को skip करो, फिर coaching से पढ़ो, और direct ही यहां पूदो, ठीक है, तो कुल मिला के तीनी source लखना, या तो book, या coaching, दोनों में safe, या तो video course, या book, जो भी कहले हैं, दूसरा objective book, ये लगा नहीं है बेटा, ये इसके बगर काम नहीं चलेगा, तीसरा test, बस, ये तीन चीजे रखना, तीन के लावत, जहां चोथा source हुआ समझ जाना, कि तुम गड़बर हो जाओगो, और फिर मेरे समत के ना, भहिया भहिया कुछ ने कर पाएंगे, उसमें भहिया पिर दस अगर नहीं है, तो फिर कुछ नहीं कर सकता, मैं भी कुछ नहीं कर सकता, आप किसी को ऐसा बुक से रेलेटेड़, या कुछ भी ऐसा गाइडेंस टाइप लगे, कि PSC रेलेटेड, पहली बात हाओ, भाज नहीं, PSC रेलेटेड, कुछ भी लग रहा हो, इस्टेटेजी पाईगी, साइच चीजे प्रोवाइड कर दूँगा, मतलब बाता दूँगा, पुरोपर गाइडेंस के साथ, एकदम रोड मैप, बांकि तुम पढ़ो तो पढ़ो, नी पढ़ो तो फिर तुमारी, धन्यवाद जहीं जभाद, PSC के और भी होसाई उड़ी बना रगी, सब को जाके देख लो, थेंक्यू इत्पा धेल देसके लिए, ठीक,